नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अर्शना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ खास और special story तो दोस्तों आज की हमारी special story में आपके लिए कुछ special मामला ब्रिटेन का है जहां एक पुलिस वाले की ना समझी उस पर भारी पड़ गई उसे एकर रेप की रिपोर्टर फाइल करनी थी कम्प्यूटर पर मामला दर्च करते वक्त उसने गलती से अपना नाम आरोपी की जगा डाल दिया और रिपोर्ट कोर्ट भेज दी उस कस्टरी सर्जेंट ने नए नए नौकरियां जॉइन की थी और समझा जा रहा है कि वो कम्प्यूटर पर रिपोर्ट फाइल करने की प्रैक्टिस कर रहा था दिल्चस्प बात तो ये है कि उस कस्टडी सर्जेंट को ये जानकरी नहीं थी कि जो रिपोर्ट वो फाइल कर रहा है वो लाइव है यानि सेव पर क्लिक करते ही मामला कोर्ट पहुंचाता है डैली स्टार की खबर के मताबिक हालात और भी पूरे हो गए जब मामले की सुनवाई का समय आया मैजिस्ट्रेट ने आरोपी को कोर्ट में नहीं पाया लिहाजा सर्जेंट के खिलाफ अरेस्ट वारेंट जारी हो गया फेस्बुक पर UK COP हुमर नाम के पेज ने ये खबर शेयर की इसके बाद ये मामला इंटरनेट पर खुब वाइरल हो गया हाना कि कस्टडी सर्जेंट के नाम का खुलासा नहीं किया गया बता दें कि ब्रिटेन में कॉंस्टेबल को सर्जेंट रैंक मिलता है बारहाल अब हालात कुछ ऐसे है कि सर्जेंट का नाम ब्रिटेन के अपराधिक डेटाबेस में दर्ज हो गया है इससे हटवाने के लिए अब उसे कोड के चक्कर लगाने पड़ेंगे तो दोस्तो मैं जानती हूँ कि आपको हमारी स्टोरी बेहत पसंद आई और नीची कमेंट करें लाइक करें शेयर करें और इस तरह की बहुत सारी स्टोरी हम से जानने के लिए हमारे चैनल को कीचिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब